C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तु थै कक्षा 6 की हिंदी की पाठे पुस्तक बाल राम कथा 12 पाठों की इस पुस्तक का अप्रस्तु थै पहला पाठ अवदपुरी में राम प्रिष्ट एक ये कथा अवद की है और बहुत पुरानी है अवद में सर्यू नदी के किनारे एक अति सुन्दर नगर था अयोध्या सही अर्थों में दर्शनिये देखने लायक भवेता जैसे उसका दूसरा नाम हो अयोध्या में केवल राजमहल भवे नहीं था उसकी एक एक इमारत आलिशान थी आम लोगों के घर भवे थे सडकें चोड़ी थी सुन्दर बाग बगीचे पानी से लबालब भरे सरोवर खेतों में लहराती, भरियाली हवा में हिल्ती फसलें सर्यू की लहरों के साथ खेलती थी अयोध्या हर तरह से संपन्न नगरी थी संपन्नता कोने अंत्रे तक बिखरी हुई सभी सुखी, सब समरित दुख और विपन्नता को अयोध्या का पता नहीं मालूम था या उन्हें नगर की सीमा में प्रवेश की अनमती नहीं थी पूरा नगर विलक्षन था अद्भुत और मनोरम उसे ऐसा हो नहीं था वह कोसल राज्ये की राजधानी था राजा दशरत वहीं रहते थे उनके राज में दुख का भला क्या काम राजा दशरत कुशल युद्धा और न्याय प्रिये शासक थे महराज अज के पुत्र महराज रगु के वंशज रगुकुल के उत्तरादिकारी रगुकुल की रीती नीती का प्रभाव हर जगा दिखाई दिता था सुख समर्दी से लेकर बात व्यवहार तक लोग मर्यादाओं का पालन करते थे पवित्रता और शान ते हर जगा थी नगर में भी लोगों की मन में भी राजा दशरत यशस्वी थे उन्हें किसी चीज की कमी नहीं थी राज सुख था कमी होने का प्रश्ण ही नहीं था लेकिन उन्हें एक दुख था चोटा सा दुख मन के एक कोने में छिपा हुआ वह रह रह कर उभर आता था उन्हें सालता रहता था उनके कोई संतान नहीं थी आयू लगतार बढ़ती जा रही थी उनकी तीन रानिया थी कौशल्या, सुमित्रा और कैकई रानियों के मन में भी बस यही एक दुख था संतान की कमी जीवन सूना सूना लगता था राजा दशरत से रानियों की बादचीत प्राय इसी विशे पर आकर रुख जाती थी राजा दशरत की चिंता बढ़ती जा रही थी प्रिष्ट दो इस प्रिष्ट पर एक चित्र दिया हुआ है जिसमें एक योगी है कुछ पौधे हैं जिन पर कुछ पुर्षों के चित्र है कुछ पौधे बनाय गए हैं जिनके उपर स्त्रियों के मुख है एक हवन कुंड बनाया गया है एक स्त्री है जिसके हाथ में कोई बरतन है और कुछ हाथ दिये गए हैं स्त्रियों के जिन पर मेहन्दी लगी हुई है प्रेश्ट तीन बहुत सोच विचार कर महराज दशरत ने इस संबंध में वशिष्ट मुनी से चर्चा की उन्हें पूरी बात विस्तार से बताई रगुकुल के अगले उत्राधिकारी के बारे में अपनी चिन्ता बताई मुनी वशिष्ट राजा दशरत की चिन्ता समझते थे उन्होंने दशरत को यग्य करने की सलह दी पुत्रेश्ट यग्य महरशी ने कहा आप पुत्रेश्ट यग्य करें महराज आपकी इच्छा अवश्य पूरी होगी यग्य महान तपस्वी रिश्य शरिंग की देख रेख में हुआ पूरा नगर उसकी तैयारी में लगा हुआ था यग्य शाला सरियू नदी के किनारे बनाए गई यग्य में अनेक राजाओं को निमंत्रित किया गया तमाम रिशी मुनी पधरे शंख ध्वनी और मंत्र चार के बीच एक एक कर सबने आहुते डाली अन्तिम आहुते राजा दशरत की थी यग्य पूरा हुआ अग्नी के देवता ने महराज दशरत को आशिरवाद दिया कुछ समय बाद दशरत की इच्छा पूरी हुई तीन रानिया पुत्रवती हुई महराणी कौशल्या ने राम को जन्म दिया चैत्र मह की नवमी के दिन रानी सुमित्रा के दो पुत्र हुए लक्ष्मन और शत्रुग्न रानी कह गई के पुत्र का नाम भरत रखा गया राज महल में खुशी छा गई नगर में बधाईयां बजने लगी मंगल गीत गाए गए हर ओर खुशी उत्सव जैसा द्रिश्य राजा दशरत प्रसन्न थे उनकी मनो कामना पूरी हुई प्रजा प्रसन्न थी कि दशरत की चिंता दूर हुई नगर में बड़ा समार हो आयोजित किया गया धूम धाम से आयोजन में दूर दूर से लोग आये राजा दशरत ने सबको पूरा सम्मान दिया उन्हें कपड़े अनाज और धन देकर विदा किया चारों राजगुमार धीरे धीरे बड़े हुए वे बहुत सुन्दर थे सुदर्शन साथ खेलने निकलते तो लोग उने देखते रह जाते आखें उनसे हटती ही नहीं थी चारों भाईयों में आपस में बहुत प्रेम था वे अपने बड़े भाई राम की आज्या मानते थे खेल कूद में लक्षमन प्राया राम के साथ रहते भरत और शत्रुगुन की एक अलग जोड़ी थी और बड़े होने पर राजगुमारों को शीक्षा दीक्षा के लिए भेजा गया उन्होंने कुषल और अपनी विद्या में दक्ष गुरुजनों से ज्ञान अर्जित किया शास्त्रों का अध्ययान किया शस्त्र विद्या सीखी चारों राजगुमार कुषागर बुद्धी थे जल्दी ही सब विद्याओं में पारंगत हो गये राम इसमें सर्वो परी थे उन्हें कई अन्य गुण भी थे विवेक, शालीन ता और न्याय प्रियता राजा दशरत को राम सबसे अधिक प्रियते जियेश्ट पोत्र होने के कारण और इन मानविय गुणों के कारण भी प्रेश्ट चार राजकुमार कुछ और बड़े हुए विवायोग्य नगर में इसकी चर्चा होने लगी महराज दशरत भी ऐसा ही चाहते थे अपनी संतानों के लिए सुयोग्य वधुए परिजनों में चर्चा पहले से ही हो रही थी बाद में पुरोहितों को भी इसमें शामिल कर लिया गया अयोध्या का राजमहल एक दिन ऐसी ही चर्चा चल रही थी गेहन मंत्रणा तब ही एक द्वार पाल घबराया हुआ अंदर आया उसने सूचना दी कि महर्शी विश्वमित्र पधारे है महराज दश्रत तत्काल अपना आसन छोड़ कर खड़े हो गए द्वार की ओर बढ़े महर्शी की अगवानी करने उन्हें लेकर दरबार में आये विश्वमित्र को उचा आसन दिया गया विश्वमित्र कभी स्वयम राजा थे बहुत बड़े और बलचाली बाद में अपना राजपार्ट छोड़ दिया सन्यास ग्रहन कर लिया जंगल चले गए वहीं उन्होंने अपना आश्रम बनाया उसे उन्होंने सिध्धाश्रम नाम दिया महर्शी के स्वागत सत्कार के बाद दश्रत ने कहा आपकी आग्या का पूरी तरह पालन होगा राजन मैं जो मांगने जा रहा हूँ उसे देना आपके लिए कठिन होगा आप आग्या दीजे महर्शी मैं उसे पूरा करने के लिए तत्पर हूँ बिल्कुल नहीं हिचकूंगा मैं सिद्धी के लिए यग्य कर रहा हूँ अनुष्ठान लगभग पूरा हो गया है लेकिन दो राक्षस इसमें बाधा डाल रहे हैं मैं जानता हूँ कि उन राक्षसों को केवल एक ही व्यक्ति मार सकता है वहराम हैं आप अपने जेश्ट पुत्र को मुझे दे दें ताकि यग्य पूरा हो विश्वमित्र ने कहा दशरत पर जैसे बिजली किर पड़ी वह अचकचा गए उन्हें उमेद ही नहीं थी कि मुनिवर उनसे राम को मांग लेंगे उनके जेश्ट पुत्र उनकी सबसे प्रिय दशरत चिंता में पड़ गए विश्वमित्र दशरत की दुविधा समझ रहे थे उन्होंने कहा मैं राम को केवल कुछ दिनों के लिए मांग रहा हूँ यग्य दस दिन में संपन्न हो जाएगा महराज दशरत दुखी हो गए पुत्र वियो की आशंका से काप उठे दरबार में सन्नाटा चागया दशरत की दशा देख कर मंत्री चिंतित थे पर चुप थे महर्शी वशिष्ट शांत थे इतने में दशरत काप कर बिहोश हो गए होश आया तो डर ने उन्हें फिर जकड लिया मूर्शित होकर फिर गिर पड़े संग्या शून्य पड़े रहे प्रेश्ट पांच महर्शी विश्वमित्र का क्रोध बढ़ता जा रहा था दरबार सशंकित था किसी अनिष्ट की आशंका से वे कुछ समझ नहीं पा रहे थे महर्शी और महराज के बीच संवाद में कुछ बोलना उचित भी नहीं था मुनि वशिष्ट चुपचाप आकर महराज दशरत के पास खड़े हो गए थोड़ी देर बाद दशरत उठे स्वैम को संभालते हुए उन्होंने महर्शी से विन्नती की महामुनी मेरा राम तो अभी सोला वर्ष का भी नहीं हुआ है वह राक्षसों से कैसे लड़ेगा राक्षस माया भी है वह उनका चल कपट कैसे समझेगा उन्हें कैसे मारेगा इससे अच्छा तो यही होगा कि आप मेरी सीना ले जाएं मैं स्वयम आपके साथ चलूँ राक्षसों से युद करूँ महर्षी विश्वा मित्र ने कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं की क्रोधित थे पर उसे व्यक्त नहीं कर रहे थे उन्हें अपने यग्य के नियम याद थे क्रोध करने से यग्य खंडित हो जाता अनुष्ठान अधूरा रह जाता मैं राम के बिना नहीं रह सकता महामुनी एक पल भी नहीं आप राम को छोड़ कर जो चाहे मांग लें उसी मत ले जाएए मैं राम को नहीं दूँगा बिलकुल नहीं वह मेरे बुढ़ापे की संतान है मैं उससे बहुत प्रेम करता हूँ महर्शी का क्रोध भवाक उठा दरवार, मंत्रिगन और रिशी मुनी सकते में आ गए आप रगुकुल की रीती तोड़ रहे हैं राजन वचन दे कर पीछे हट रहे हैं यह बरताव कुल के विनाश का सूचक है आप जानते हैं कि मैं स्वयम दुष्ट राक्षसों का संगार कर सकता था लेकिन मैंने सन्यास ले लिया है अगर आप राम को नहीं देंगे तो मैं यहां से खाली हाथ लोट जाऊंगा बात बिगड़ती देखकर मुनी वशिष्ट आगे आए महराज दशरत को समझाया राम की शक्ति के बारे में प्रतग्या तोड़ने के संबंध में महर्शी विश्वमित्र के साथ रहने पर राजकुमार राम को होने वाले लाब के बारे में राजन आपको अपना वचन पूरा करना चाहिए रगुकुल की रीत यही है प्राण देकर भी आपके पूरवचों ने वचन निभाया है आप राम की चिंता ना करें महर्शी के होते उनका कोई कुछ नहीं बिगार सकता महराज दशरत की चिंता कुछ कम होई पर मन अब भी खिन था पुत्र विच्छोहों का दुख सभी तर्वों पर भारी पड़ रहा था प्रिष्ट चै गुरु वशिष्ट ने कहा महराज महर्शी विश्वामित्र सिद्ध पुरुष हैं तपस्वी हैं अनेक गुप्त विद्ध्याओं के जानकार हैं वह कुछ सोच कर ही यहां आये हैं राम उनसे अनेक नई विद्ध्याएं सीख सकेंगे आप राम को महर्शी विश्वामित्र के साथ जाने दें राम को उन्हीं सौब दें दश्रत ने मुनी वशिष्ट की बात दुखी मन से स्विकार कर ली लेकिन वह राम को अकेले नहीं भेजना चाहते थे उन्होंने विश्वामित्र से आग्रह किया कहा कि वे राम के साथ उनकी छोटे भाई लक्ष्मन को भी ले जाएं महर्शी विश्वामित्र ने महराज दश्रत का यह आग्रह सुईकार कर लिया राम और लक्ष्मन को ततकाल दरबार में बुलाया गया महराज दश्रत ने उन्हें अपने निर्ने की सूचना दी दूनों भाईयों ने उसे सहर्ष सुईकार कर लिया सिर्जुका कर आदर सहित इसकी सूचना माता कौशल्या को दी गई बताया गया कि ये राम और लक्षमन वन जा रहे हैं महर्शी विश्वामित्र के साथ नितांत गंभीर माहौल में स्वस्ति वचन हुआ शंख द्वनी हुई नगाडे बजे महराज दश्रत ने भावक होकर दोनों पुत्रों का मस्तक जूम कर उन्हें महर्शी को सौप दिया दोनों राजकुमार बिना विलंब किये महर्शी के साथ चल पड़े बीहड और भयानक जंगलों की ओर विश्वामित्र आगे-आगे चल रहे थे राम उनकी पीछे थे लक्षमन राम से दो कदम पीछे अपने धनोज संभाले हुए पीट पर तोनी इरबाधे कमर में तलवार लटकाए इसी के साथ कक्षा चे की पाठे पुस्तक बाल राम कथा का पहला पाठ अवद पुरी में राम समाप्थ हुआ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत